Hello dear friends, welcome to exam Guruji. आज हम आपके लिए 39 मॉक टेस्ट डिस्कस करने वाले हैं। तो जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। तो देखिए, सबसे पहला जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, in a geodetic surveying the surface of earth is consider. Geodetic surveying जो होता है उसमें जो सरफेस ऑफ अर्थ होता है उसको आप कंसिडर करते हैं कैसा, वर्टिकल, कर्व, इंक्लाइंड, हॉरिजॉन्टल, कैसा आप कंसीडर करते हैं। जियोडेटिक जो सर्वेइंग होता है उसमें आप सरफेस जो होता है अर्थ का उसको आप कर्व्ड जो वर्गाकार होता है उसको कंसिडर करते हैं। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, on the basis of thickness, thickness के बेसिस पर the thickness of fine line is, जो फाइन लाइन होती है उसकी थिकनेस कितनी होती है, बहुत ही पतली होती है, वो पतली रेखा जो होती है उसकी क्या थिकनेस होती है। ये ड्राइंग से क्वेश्चन पूछा गया है, आप सभी को पता है कि भाई ड्राइंग जो होती है वहाँ से भी क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। जो आर एस एम कुछ ऐसा बोर्ड है राजस्थान का, वहाँ उनको तो उनको पता है कि भाई क्वेश्चन आते हैं। और भी बहुत सारे बोर्ड जैसे कि दिल्ली का है स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड, वहाँ पर भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वैसे आजकल तो हिमाचल में भी पूछे जा रहे हैं। तो ये सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। तो थिकनेस के बेसिस पर जो थिकनेस होती है फाइन लाइन के लिए वो पॉइंट थ्री एम एम होती है। तो इसके ऊपर जो होती है वो पॉइंट फाइव एम एम होती है एंड सबसे मोटी लाइन जो होती है वो एक एम एम की होती है। तो पतली के लिए पूछा था, पतली रेखा थिकनेस फाइन लाइन के लिए, तो उसके लिए पॉइंट तीन, उससे मीडियम साइज के लिए पॉइंट फाइव एंड जो सबसे मोटी होती है उसके लिए एक एम एम उसकी थिकनेस होती है। ये तीनों पॉइंट आप याद रखिए क्योंकि क्योंकि इसको इसको लेकर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अब इस क्वेश्चन को छोड़ देते हैं क्योंकि इसमें ऑप्शन ही नहीं दिए हैं। Which of the following is invisible line. अब यहाँ पे डायग्राम होना था कि भाई इनविजिबल लाइन कौन सी होती है, तो वो रहने दीजिए, इस क्वेश्चन को हम बाद में डिस्कस कर लेंगे। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है यहाँ पे, which of the following is a principle of building planning. Principle principle of किसका सिद्धांत जो होता है बिल्डिंग प्लानिंग का, वो क्या होता है, प्राइवेसी हो, प्राइवेसी होती है, प्रोस्पेक्ट होता है, इकोनॉमिकल होती है, फिर ऑल ऑफ द एबव। भवन की योजना जो होती है उसमें जो मेन सिद्धांत होता है, प्रिंसिपल जो होता है, ये तीनों ही होते हैं भाई। ऑल ऑप्शन आर करेक्ट, ये सारे ही ऑप्शन जो हैं वो बिल्कुल ही करेक्ट दिए गए हैं। क्योंकि आप बिल्डिंग प्लानिंग में प्रिंसिपल को फॉलो नहीं करेंगे तो आपकी बिल्डिंग जो होती है वो उतनी अच्छी देखने में नहीं बनती है। तो इसलिए प्लानिंग जो होती है बहुत ही ज़रूरी होती है। तो ये तीन चार हैं, आप इनको याद कर लीजिए क्योंकि इसको लेकर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं कि which तो देखिए यहाँ पे रेजिडेंशियल रूम के लिए पूछा गया कि what is the minimum value use for minimum height in residential room के लिए, यानी कि जो हैबिटेबल जो रहने वाला घर होता है, कमरा होता है, उसकी जो हाइट होती है वो कितनी होती है, आपके फ्लोर का लेवल जो होता है और, और जो छत का जो सबसे निचली सरफेस होता है वहाँ तक कितनी हाइट होती है। ये एग्ज़ाम में क्वेश्चन आपको बहुत सारे इसको लेकर पूछे जा सकते हैं। जैसे कि किचन जो होता है उसके लिए कितनी हाइट होती है, टॉयलेट के, के लिए कितनी होती है, बाथरूम के लिए कितनी होती है, तो तीनों के लिए आपको पता होनी ज़रूरी है। अगर आप यहाँ पे रेजिडेंशियल कमरे की बात करेंगे तो उसके लिए दो पॉइंट पचहत्तर से कम नहीं होनी चाहिए, दो पॉइंट पचहत्तर से कम नहीं होनी चाहिए। अगर आप यहाँ पे कमरे के लिए चौड़ाई की बात करेंगे तो दो पॉइंट चार से कम नहीं होनी चाहिए, दो पॉइंट चार मीटर से कम नहीं होनी चाहिए। एंड उसी कमरे का जो एरिया होता है नाइन पॉइंट फाइव स्क्वायर मीटर से कम भी नहीं होना चाहिए। ये तीन चीज़ें हैं कमरे के लिए इम्पोर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर हम यहाँ पे उसकी बात करें, भाई किचन जो होता है उसकी बात करेंगे किचन के लिए, तो उसकी जो हाइट होती है वो भी टू पॉइंट सेवन फाइव से कम नहीं होनी चाहिए। एरिया की अगर आप बात करेंगे तो एरिया जो होता है पाँच, पाँच पॉइंट पाँच स्क्वायर मीटर से कम नहीं होना चाहिए। चौड़ाई की बात करेंगे तो वन पॉइंट एट मीटर से वो भी कम नहीं होनी चाहिए। ये किचन का आ, कुछ पॉइंट है। अगर आप टॉयलेट या फिर बाथरूम की बात करेंगे तो उसकी जो हाइट होती है टू पॉइंट टू मीटर की होती है, ये भी आपको पता होना चाहिए। अगर आप इसकी जो एरिया की बात करेंगे तो एरिया वैसे उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, तो इसको आप इसको याद कर लीजिए क्योंकि हाइट जो है वो इम्पोर्टेंट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम यहाँ पे, अकबर का मकबरा निम्नलिखित किस स्थान पर है? अकबर का जो मकबरा है किस स्थान पर है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अकबर का जो मकबरा है इसकी अगर आप बात करेंगे तो इसको जो बनाना शुरू किया था अकबर ने ही शुरू किया था, लेकिन बाद में उसकी मृत्यु हो गई तो वो काम थोड़ा सा छूट गया। तो उसके बाद उस उनके पुत्र ने, जो कि उनके पुत्र जहांगीर थे, उन्होंने पूरा करवाया था। तो अकबर का जो मकबरा है वो सिकंदरा में है। सिकंदरा जो कहाँ पर है? आगरा में है। ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला देखिए, ये भी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन। सो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, who among the following was the first grammarian of the Sanskrit language, यानी कि निम्नलिखित में कौन सा संस्कृत का प्रथम व्याकरणविद था? तो वो थे पाणिनि। इन्होंने संस्कृत में एक व्याकरण की बुक लिखी थी अष्टाध्यायी, जिसमें आठ ही अध्याय थे। अष्टाध्यायी आठ अध्याय। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा वेद धार्मिक अनुष्ठानों से संबंध रखता है? धार्मिक अनुष्ठान जो है वहां से संबंध रखता है, रिचुअल।
The Veda which deals with the ritual is known as, वो कौन सा है? तो वो यजुर्वेद है। यजुर्वेद ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। ये अजूस, ये यजूस जो शब्द है वहाँ से बना है, जिसका अर्थ क्या होता है? यज्ञ। यज्ञ। वैसे जीके क्वेश्चन मैं करवाना भी नहीं चाहता हूँ, लेकिन थोड़े बहुत क्वेश्चन आपको करने चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि जो मैं आपको करवा रहा हूँ वहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो आपको पता होगा, तब आप क्वेश्चन को ठीक कर सकते हैं। हो सकता है कि जो आपने पढ़ा हो वहाँ से जीके ना आए, जो मैं करवा रहा हूँ वहाँ से आपके लिए जीके आ जाए, तो ये चीज़ आपको थोड़ा बहुत पढ़ना चाहिए कि भाई जीके से भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से किस समझौते का लक्ष्य हिंदू मुस्लिम मतभेदों को सुलझाना था? कौन सा वो समझौता था जिसमें हिंदू मुस्लिम मतभेद जो थे उनको सुलझाना था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर दिसंबर हम 1916 की बात करेंगे तो इसमें कांग्रेस का इकतीसवां जो अधिवेशन था वो हुआ था और वो लखनऊ में हुआ था। तो उसमें यही समझौता हुआ था कि हिंदू मुस्लिम समझौता, आपने नाम सुना होगा, तो इसमें यही समझौता हुआ था। इस इसमें जो मेन सर्वाधिक जो योगदान रहा था वो रहा था मोहम्मद अली जिन्ना, बकार नाम है वैसे, और बाल गंगाधर तिलक, इन दोनों का मेन योगदान रहा था। तो ये पूछ रहा है कि भाई हिंदू मुस्लिम का जो समझौता है वो किस में हुआ था? लखनऊ समझौते में हुआ था। ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, Shiva cave is located in, Shiv गुफा कहाँ पर है? शिव की गुफा जो है वो कहाँ पर है? शिव की गुफा जो है एलिफेंटा में है, एलिफेंटा गुफाएं में है। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन के इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। एलिफेंटा की गुफाएं जो है महाराष्ट्र में स्थित है, ये भी आपको पता होना जरूरी है भाई, क्योंकि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला हम यहाँ पे क्वेश्चन देखते हैं कि number of parliamentary seats Rajya Sabha of Uttar Pradesh is, Uttar Pradesh के संसदीय सीटों की संख्या कितनी है? बारह, सोलह, अठारह, इकतीस, कितनी है? अब जो उत्तर प्रदेश वाले हैं उनको तो भाई फटाफट से पता होगा कि भाई राज्यसभा के लिए कितनी सीटें हैं उत्तर प्रदेश से। यहाँ पे बारह दी गई है, बारह जो है ये कर्नाटका की है एंड सोलह जो है वो किसकी है? पश्चिम बंगाल की है। तमिलनाडु की अगर आप बात करेंगे तो उसके लिए कितनी है ये आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। सॉरी, कमेंट बॉक्स में क्यों लिखना है, मैं होमवर्क के लिए क्वेश्चन क्यों दूँ। तो तमिलनाडु के लिए जो है अट्ठारह है, तो इकतीस ही बचती है, तो इकतीस जो है वो किसकी है?
उत्तर प्रदेश की हैं। थर्टी वन, इकतीस सबसे ज़्यादा सीटें। देखिए इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। बारह किसकी हैं? पश्चिम बंगाल की है, सॉरी पश्चिम बंगाल नहीं, कर्नाटका की है। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग भी हो जाता है कई बार। तो सोलह जो है वो किसकी है? पश्चिम बंगाल की है। तमिलनाडु की अट्ठारह है, इकतीस उत्तर प्रदेश की है। दोबारा से मैंने आपको बता दिया है, तो आप इसको नोट डाउन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं भाई। अगला जो क्वेश्चन पूछा गया है कि भाई भारत के राष्ट्रपति को उनके पद से कौन हटा सकता है? भारत के राष्ट्रपति को अगर आप हटाना चाहते हैं तो उसके अकॉर्डिंग आर्टिकल 66 में उसके बारे में बताया गया है, तो आप उसके बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो उसको पार्लियामेंट के द्वारा जो होता है हटाया जा सकता है। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन के आंसर बन जाएगा। वैसे राष्ट्रपति को हटाना इतना मुश्किल भी नहीं होता है, फिर भी राष्ट्रपति को हटाने से चौदह दिन पहले उनको एक लिखित देना पड़ता है कि भाई हम आपको हटा रहे हैं, कुछ ना कुछ उसमें जो हटाने के लिए देते हैं, तो उसमें एक चौथाई जो सदन है उसके मेंबर जो होते हैं उनका वहाँ पर सिग्नेचर होना ज़रूरी है, जो लिखित उनको देते हैं। तो ये चीज़ भी इम्पोर्टेंट है, एक चौथाई भाई मत तो होना ही ज़रूरी है। तो यहाँ पे पाँच छः क्वेश्चन ही हमने डिस्कस किए हैं अपने जीके के लिए, तो बाकी कुछ और ज़्यादा डिस्कस नहीं किए हैं। तो भाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो कर दीजिए, क्योंकि क्वेश्चन आपको पता है कि हम इम्पोर्टेंट ही लेके आते हैं आप सभी के लिए। तो आप जितना ज़्यादा लाइक करेंगे, लाइक करेंगे हमारी वीडियो को, वीडियो को शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, तभी हमारा भी फ़ायदा है और आपका भी फ़ायदा है। तो देखिए नेक्स्ट वन क्वेश्चन क्या बोल रहा है यहाँ पर। क्वेश्चन बोल रहा है the rocks that possess crystalline and compact grain are called. Rocks कौन सी होती है वो? क्रिस्टलाइन एंड जो कंपैक्ट ग्रेन होते हैं वो किस रॉक्स के पास होते हैं? तो ये जो होती है ये अनस्ट्रेटिफाइड रॉक्स होती है, ये इग्निशियस रॉक की कैटेगरी में आते हैं। अगर इसका एग्जांपल की बात करेंगे तो ये बासोल्ट हो गया, इसका ट्रैप हो गया, ग्रेनाइट हो गया, इसके एग्जाम्पल जो होते हैं ये इसके एग्जाम्पल होते हैं। एंड ये वाटर को रजिस्ट करने वाली रॉक होती है। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, water absorption for a class of roof tile. भाई ब्रिक्स के बारे में आपको आपने सुना ही है, बहुत सारे क्वेश्चन हम डिस्कस किए हैं कि भाई ब्रिक्स का वाटर एब्जॉर्प्शन जो होता है वो कितना होता है, इतना होता है। तो यहाँ पे रूफ टाइल्स को लेकर पूछा गया है कि रूफ टाइल्स के लिए कितना होता है। तो ए क्लास की जो होती है उसका वाटर एब्जॉर्प्शन जो होता है वो चौदह से उन्नीस परसेंट का होता है। चौदह से उन्नीस रूफ टाइल की बात हो रही है, रूफ की जो टाइल होती है। अगला क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं, the commonly used lime for work under water और इन डैम्प सिचुएशन। अंडर वाटर के लिए कौन सा होता है?
अंडर वाटर के लिए जो आप यूज करते हैं वो हाइड्रोलिक लाइम होता है, लेकिन कौन सा होता है? एमिनेंटली। एमिनेंटली हाइड्रोलिक लाइम जो होता है वो अंडर वाटर या फिर डैम्प सिचुएशन के लिए यूज किया जाता है। इसमें अगर आप इम्प्योरिटीज़ जो होती है उसकी बात करेंगे तो पाँच से दस परसेंट जो होती है इसमें इम्प्योरिटीज़ होती हैं। तो अगर इसमें इतनी सारी इम्प्योरिटीज़, यानी कि कम इम्प्योरिटीज़ है वैसे होने की वजह से ये बहुत ही ज़्यादा हार्ड होता है, मजबूत स्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है। ऑप्शन डी हमारा आंसर बन जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट वन क्वेश्चन बोल रहा था calcine product in cement production is known as. इन चारों में से जो कैल्साइन करते हैं प्रोडक्ट सीमेंट के लिए वो कौन सा होता है? तो कैल्साइन जो होता है उसको पता है कि भाई क्लिंकर के रूप में जाना जाता है सीमेंट के प्रोडक्शन में। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप यहाँ पे टेम्परेचर की बात करेंगे तो पंद्रह सौ से लेकर सतारह सौ डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर सीमेंट के केसेस में आपने देखने को मिला है। क्लिंकर की जो पिसाई होती है वो ट्यूब मिल में की जाती है। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is not property of coniferous tree. Coniferous tree होता है उसका यहाँ पे प्रॉपर्टी कौन सी नहीं है हमें वो बताना है। अब हम इंजीनियर हैं, सिविल इंजीनियर हैं, तो हमारी दृष्टि से देखेंगे तो हमने ट्री को दो पार्ट में डिवाइड किया है। वैसे ऐसे भी दो ही पार्ट हैं, एक कॉनिफर ट्री है, एक डेसीडुअस ट्री है। डेसीड्यूअस ट्री है, इसको सॉफ्ट बोलते हैं, इसको हार्ड वुड बोलते हैं। यहाँ से सॉफ्ट निकलती है ना कॉनिफर से, यहाँ से हार्ड निकलते हैं। तो देखिए क्या होता है कि ये जो होती है, अब इसके बारे में पूछा गया कि भाई इसमें क्या नोट प्रॉपर्टी, इसकी कौन सी प्रॉपर्टी नहीं है। तो दे आर हैवी, ये हैवी नहीं होते हैं, बस हल्के रंग के होते हैं। इसके जो एग्जाम्पल होते हैं दियोदार, चीड़ वगैरह जो हो गए, ये इसके एग्जाम्पल होते हैं। Light in weight, annual rings are seen. अब ये जो होते हैं कॉनिफर ट्री, ये एवरग्रीन ट्री के नाम से जाने जाते हैं। इनके जो पत्ते होते हैं पूरे बरसाल बरसाल हरे ही आपको देखने को मिलते हैं। लेकिन डेसिडुअस ट्री जो होते हैं इसको आप सीजनल ट्री भी बोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको सिर्फ सीजन में ही इनके पत्ते जो होते हैं हरे देखने को मिलते हैं। तो ये चीज़ आप जैसे कि शीशम हो गया हमारे पास, टीक वुड हो गया, तो ये जो है इसके एग्जाम्पल होते हैं डेसिडुअस ट्री के। ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, which of the following act as vehicle for the paint. Vehicle के रूप में पेंट में कौन सा एक्ट करता है?
तो वो होता है लिनसीड ऑयल जो होता है व्हीकल के रूप में काम करता है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, the component of an oil based paint which is used to adjust the viscosity of the paint and make it possible to spread the paint evenly on the surface is known as, उसको आप किस नाम से जानते हैं? तो बोल रहा है कि भाई कौन सा वो इंग्रेडिएंट है पेंट का, तो वो व्हीकल होता है। अभी हमने इसके बारे में डिस्कस किया, अभी लिनसीड ऑयल, नट ऑयल हो गया हमारे पास, पोपी ऑयल हो गया, ये क्या है, तीन हमारे पास व्हीकल हैं। तो इसके बारे में आपको थोड़ा बहुत और भी पता होना चाहिए कि ये व्हीकल एक ऐसी एक इंग्रेडिएंट है पेंट का कि भाई ये जो होता है हमारा जो पेंट होता है उसको लिक्विड स्टेट में ही रखता है, लिक्विड की स्टेट में ही रखता है, और ये एक बाइंडिंग मटेरियल की तरह काम करता है पेंट में। तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। और ये पेंट जो होता है किसी अगर आप सरफेस पर इसको लगाएंगे तो ये फैलाने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, फैलाने में मतलब कि बहुत ही हेल्प करता है, क्योंकि लिक्विड लिक्विड की फॉर्म में होता है इसलिए ये फैलाने में भी मदद करता है। मैंने आपको हिंदी में पता है, इंग्लिश में आप कन्वर्ट कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप हिंदी में पता होगा तो आप ईजिली, क्योंकि ऑप्शन वैसे ही आते हैं ऑफ पेपर में कि भाई हिंदी और इंग्लिश, मैं वही करवा रहा हूँ कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको दे रहा हूँ, तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, galvanizing is the process of covering iron with a thin coat of, thin coat of zinc. वही बोल रहा है कि गैल्वेनिशिंग जो होती है एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें कवरिंग आयरन, आयरन को कवर कर रहे हैं with a thin coat of zinc, thin coat of zinc की पतली परत चढ़ा दी जाती है, लोहे के ऊपर जिंक की पतली परत चढ़ा चढ़ा जाती है, उसको आप गैल्वेनिशिंग प्रोसेस बोलते हैं। ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। अगला जो क्वेश्चन है वो बोल रहा है कि talus is transported by, talus, talus जो होता है किसके द्वारा ट्रांसपोर्ट किया जाता है? Very very important question. So जो टलस होता है ये ट्रांसपोर्ट किया जाता है ग्रेविटेशनल फोर्स जो होती है इसके द्वारा। तो ग्रेविटेशनल जो के द्वारा जो सॉइल ट्रांसपोर्ट की जाती है उसको आप क्या बोलते हैं? कोलुवियल सॉइल, कोलुवियल सॉइल मृदा। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर होगा। यहाँ पे क्वेश्चन भी थोड़ा सा आ, हिंदी वालों के लिए थोड़ी सी मुश्किल है कि भाई यहाँ पे डैश द्वारा ले जाता है, वैसे ये देना चाहिए टलस जो होता है, तो हिंदी में थोड़ा सा क्वेश्चन हमने मिस्टेक कर दिया है टाइप करने में। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, the ratio of volume of voids to volume of solid is called, is called, उसको आप क्या बोलते हैं?
क्या हम उसको बोलते हैं? पोरोसिटी, वॉइड रेशो या फिर percentage air void water content. So भाई volume of voids over volume of solid is called void ratio. Void ratio. Volume of voids over total volume is called porosity. Porosity is this. Porosity को आप एन से डिनोट करते हैं, वॉइड रेशो को ई से डिनोट करते हैं। बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम यहाँ से देखते हैं, for a fully saturated soil sample, fully saturated soil sample the degree of saturation is, degree of saturation is कितनी होती है? फुल्ली सैचुरेटेड है हमारा जो भाई सॉइल है, मिट्टी है, वो बहुत उसमें पूरी तरह से पानी है, तो उसको डिग्री ऑफ सैचुरेशन जो होगा वो हंड्रेड परसेंट तक होता है फुल्ली सैचुरेशन के लिए। पार्शियल की बात है तो पार्शियल के लिए जीरो से सौ के बीच में कुछ भी हो सकता है भाई। भाई ड्राई है तो उसको जीरो होगा। ये पॉइंट सारे आपको पता होनी जरूरी है, वैसे सभी को पता है, फिर भी क्वेश्चन को डिस्कस करना जरूरी है। अगर जिसको नहीं पता उनके लिए वीडियो है ये, वैसे सभी के लिए है, प्रैक्टिस करना सभी के लिए ज़रूरी है। अगला क्या बोल रहा था, unified soil classification system was originally develop by, किसके द्वारा इसका विकास किया गया था? कैसा ग्रैंडे जो है इनके द्वारा ही इसका विकास किया गया था। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अगला देखिए, which of the following soil is least permeable. Least permeable जो होता है वो कौन सा होता है? लीस्ट परमेबल, भाई आपको पता है कि जो क्ले होती है वो लीस्ट परमेबल होता है, इसके अंदर पानी जो होता है फ्लो नहीं कर सकता है, उसको आप परमेबल बोलते हैं, परमेबल सॉइल। तो जिसके सबसे छोटे छोटे पार्टिकल हो गए उसमें ही आपको लीस्ट परमेबल देखने को मिलेगी। अगला क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं कि the property of soil due to which a decrease in volume occur under compressive force is known as, उसको आप क्या बोलते हैं? कंप्रेसिबिलिटी ऑफ सॉइल हम उसको बोलेंगे। Compressibility of soil is the correct answer हो जाएगा। अगला देखिए, in modified productive test for compaction of soil, modified productive test compaction of soil, the mass of rammer is dash of and drop of height. Modified की बात हो रही है तो मॉडिफाइड के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। भाई मॉडिफाइड है तो मॉडिफाइड के लिए हमारा चार पॉइंट आठ नौ के जी का रैम्पर का वेट होगा, मास होगा, और 450 एम एम का हाइट होगी फ्री फॉल। लेकिन स्टैंडर्ड की बात करेंगे तो स्टैंडर्ड के लिए ये होता है, स्टैंडर्ड प्रॉक्टर टेस्ट जो होता है उसके लिए ऑप्शन ए हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, the minimum length to diameter ratio और rock sample necessary to conduct uniaxial compression test strength test without applying correction factor, without applying correction factor is two. Correction factor जो होता है वो टू होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is the ratio of absolute velocity to mass density. Absolute velocity to mass density का जो रेशियो होता है उसको काइनेमेटिक विस्कोसिटी हम बोलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, differential manometer measure, differential manometer जो होता है वो किसको मेजर करता है? डिफरेंशियल मोनोमीटर जो होता है वो किसको मेजर कर सकता है? तो difference in pressure between two points, इसको या फिर इसको या फिर इसको या फिर इसको, किसको मेजर कर सकता है डिफरेंशियल मोनोमीटर? तो भाई ऑप्शन डी को ही करता है। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, in case of steady uniform flow of a liquid, किस कौन सा केस है? स्टीडी यूनिफॉर्म लिक्विड का केस है। एक्सेलरेशन इज, एक्सेलरेशन जो होती है वो क्या होती है? एक्सेलरेशन इज शून्य। एक्सेलरेशन जो होती है वो जीरो होती है, यानी कि त्वरण जो होता है वो बिल्कुल ही जीरो होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, difference between the total head line and the hydraulic grade line represent, किसको रिप्रेजेंट करता है ये? तो वो रिप्रेजेंट करता है वेलोसिटी हेड जो होता है। ऑप्शन ए हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। अगला लास्ट क्वेश्चन देखिए हमारे, सॉरी ये लास्ट ही था। तो ये थे हमारे 32 क्वेश्चन। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन जो होता है उसे भी प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में।